नमस्कार, आप देख रहे हैं VIRAT 24 NEWS, मैं पूजा। 26 जनवरी गणतंत्र दिवस के अवसर पर माखनलाल पत्रकारिता विश्वविद्यालय के प्रोग्राम का वीडियो वायरल हुआ था, जिसके बाद प्रशासन ने परिसर प्रभारी दीपेंद्र सिंह बघेल को हटा दिया। जानकारी लगते ही शनिवार को विश्वविद्यालय के सैकड़ों छात्र छात्राएं धरना प्रदर्शन शुरू कर दिए। निष्पक्ष जांच की मांग को लेकर वीडियो वायरल करने वालों के ऊपर कार्रवाई की मांग करते हुए कलेक्ट्रेट कार्यालय पहुंच गए हैं। छात्रों ने कहा कि पूरा वीडियो तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया और प्रभारी को भी गलत तरीके से हटाया गया है। जब तक वीडियो की पूरी जांच नहीं की जाती, दोषियों पर कार्रवाई नहीं होती, तब तक वो सड़क से लेकर सदन तक आंदोलन करेंगे। माखनलाल चतुर्वेदी यूनिवर्सिटी कैंपस में गणतंत्र दिवस के दिन प्रोफेसर सहित छात्रों ने फिल्मी गानों पर ठुमके लगाए थे। अब जिसका वीडियो वायरल होने के बाद शिकायतों का दौर शुरू हुआ है। आनन फानन में परिसर प्रभारी को भी हटा दिया गया। वहीं अब छात्रों का कहना है कि पूरे मामले को तोड़ मरोड़ कर विश्वविद्यालय को बदनाम करने की साजिश के तहत दिखाया जा रहा है। वहीं अब पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है। आइए आपको सुनाते हैं कलेक्ट्रेट कार्यालय पहुंचे छात्रों ने क्या बताया है।
इसमें कार्रवाई चाहिए मीडिया की, जो फर्जी पत्रकारिता चल रही है उसमें कार्रवाई चाहते हैं। और सर हमारा कॉलेज बहुत ही गरिमामय है। 20 लोग। विनायक दत्त शर्मा है और मेरे साथ सभी छात्र छात्राएं माखनलाल चतुर्वेदी विश्वविद्यालय में पढ़ाई करते हैं। 26 जनवरी के दिन हमारे यहाँ एक सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित हुआ, जिसमें ध्वजारोहण और सभी सांस्कृतिक कार्यक्रम थे। जब कार्यक्रम खत्म हो गया उसके बाद 10 मिनट के लिए बच्चों के कहने पर गाने चले। 10 मिनट टोटल समय था, उसमें टीचरों को उनने बुलाया, बच्चों ने टीचरों को बुलाया और उसी में गलत तरीके से इसको दिखाया गया है हर सोशल मीडिया में कि ये कॉलेज के मान में बहुत बड़ा
बट्टा लगा हुआ है।
ये कॉलेज की गरिमा के लिए बहुत बड़ी बात है। रीवा परिसर में माखनलाल चतुर्वेदी जैसा कॉलेज मौजूद है, रीवा वालों के लिए ये गौरव की बात है और ये गौरव पे लांछन लगाया जा रहा है। साफ साफ जितने भी ये मीडिया चैनल्स हैं जिनने ये गलत न्यूज़ ब्रॉडकास्ट की है उन पर सख्त कार्रवाई होना चाहिए। ये था कार्यक्रम 26 जनवरी का। अगले दिन जो कि कल का दिन था, हमारे कॉलेज में करीबन 20 लोग घुसे। उन 20 लोगों ने कॉलेज परिसर की गरिमा भंग करी। हमारे प्राचार्य महोदय के केबिन में जाके डेस्क पीटी, साथ ही साथ कॉलेज की छात्र छात्राओं को गलत शब्द से संबोधित किया। तो इस पर कार्रवाई हो। कलेक्टर महोदय से हम लोग ये चाहते हैं कि इस पर जल्द से जल्द कार्रवाई की जाए और हम लोग को इंसाफ मिले।
अभी आप लोग कलेक्ट्रेट कार्यालय आए हैं, क्या क्या बात है,
जी, हम लोग ने मौन धरना प्रदर्शन किया है यहाँ पे।
आगे क्या चाहते हैं आप लोग?
आगे हम लोग यही चाहते हैं जितने भी यूट्यूब चैनल हैं जिनने हम लोग की गरिमा भंग करी है उन पर सख्त से सख्त कार्रवाई हो
अगर कार्रवाई नहीं होती तब आप लोग क्या करेंगे?
कार्रवाई नहीं हुई तो ये गतिविधि चलती रहेगी, ये चीज हम लोग पीछे नहीं हटने वाले हैं।
रजिस्ट्रेशन दिखाएं वो लोग अपना
हाँ, उन लोग अपना लाइसेंस, वैलिड लाइसेंस दिखाएं, जिस लाइसेंस के तहत उन लोग ये वीडियो वायरल कर रहे हैं, और उनसे पूछा जाए कि ये वीडियो आपके पास आया कहाँ से है,
अब क्या उनके पास पुष्टि थी इस खबर की?
क्या उनके पास पुष्टि थी इस खबर की, जांच की जाए।
वीडियो था उनके पास।
वीडियो को एक गलत न्यूज़ को तोड़ मरोड़ के जनता के सामने लाया जा रहा है और कॉलेज परिसर की गरिमा को भंग किया जा रहा है।
वीडियो में तो साफ तौर से देखा जा रहा है कि फिल्मी गाने में आप लोग डांस कर रहे हैं।
सर, वो खाली 5 से 10 मिनट की रील थी और वो भी जब सांस्कृतिक कार्यक्रम पूरा समाप्त हो गया था उसके बाद की घटना ही है।
कौन
हाँ,
लोग थे? एक मिनट भैया, कौन लोग थे जो आप लोग कॉलेज में आए और हंगामा किए?
ये किसी अन्य दल के लोग हैं जिनने ये दल तो छात्र, कोई छात्र संघ है जिनने ये कॉलेज की गरिमा पे लांछन लगाई।
कुछ दिन पहले जो 26 जनवरी का जो पर्व देश में हर्षोल्लास के साथ मनाया गया, इस पर्व में जो है हमारे कॉलेज के जो छात्र थे वो भी बहुत जो हर्ष में थे और उमंग में थे, जोश में थे, क्योंकि ये हर किसी का पर्व होता है। लेकिन इसी दिन कुछ ऐसे लोग थे जिन लोगों की नज़र हमारे विश्वविद्यालय पर थी और वो लोग जो है सिलसिलेवार तरीके से विश्वविद्यालय को बदनाम करने की साजिशों में लगे हुए थे। इस कड़ी में उन्होंने एक वीडियो क्लिप उतारा और जो वीडियो क्लिप के साथ उन्होंने तथ्यों के साथ तोड़ मरोड़ कर जो है पेश किया है। हमारी लड़ाई, चूँकि हम पत्रकारिता विश्वविद्यालय कॉलेज में पढ़ रहे हैं और हम आगे आने वाले समय में भी हम पत्रकारिता करने की ख्वाहिश रखते हैं, तो हमारी लड़ाई जो है वो फेक न्यूज़ से है, क्योंकि जिस तरह से बिना पक्ष जाने हुए, बिना खबर की, बिना पुष्टि किए हुए जिस तरह से खबरें चलाई गई हैं और जिनके इशारे में ये खबरें चलाई गई हैं, तो ये जो है बेहद निंदनीय है। हम आप सभी मीडिया कर्मियों से ये अपील करते हैं कि आप जो है ये हमारी मदद करेंगे और इस लड़ाई में हमारा साथ देंगे और इस सही न्यूज़ को सब तक पहुंचाएंगे, क्योंकि हम जो खबरें वो चल रही थी हम उन खबरों का खंडन करते हैं।
तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए VIRAT 24 NEWS. नमस्कार।